बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। हमारा नेक्स्ट लेक्चर जिसकी तरफ हम जा रहे हैं वो है यूनिट टू की रीडिंग करेंगे आज हम, जिसका नाम है हेल्दी लिविंग। हेल्दी लिविंग का मतलब क्या होता है कि हम सेहतमंद ज़िंदगी कैसे गुजार सकते हैं, सेहतमंद रहना कैसा होता है। सेहत किसको कहते हैं? जब आप बीमार नहीं पड़ेंगे, आप कमज़ोरी महसूस नहीं करेंगे और हर वक्त हर काम के लिए अपने आप को तैयार और पुरजोश समझेंगे, उसको हम हेल्दी लाइफ कहते हैं। इसमें आपको हम इस चैप्टर के पढ़ने के बाद हम क्या समझेंगे कि इसने कहा है, ये अगर आप चेक करें इसमें उसने आपको पॉइंट्स लिखकर बताए हैं कि after reading this unit students will be able to identify different ways of healthy living, यानी कि हम ये देखेंगे इस चैप्टर को पढ़ने के बाद कि हेल्दी रहने के लिए, सेहतमंद रहने के लिए कौन-कौन से तरीके अपनाए जा सकते हैं। फिर हम इस चैप्टर को पढ़ने के बाद एक्सप्लेन कर सकेंगे कि healthy living encompasses both body and mind, यानी कि जो हेल्दी लिविंग है, अच्छा सेहतमंद रहन सहन है, वो ना सिर्फ जिस्म को सेहत बख्शता है बल्कि जहन को भी सेहतमंद रखता है। फिर हम आइडेंटिफाई करेंगे और लोकेट करेंगे मुख्तलिफ वर्ड्स इसमें डिक्शनरी में उनके मीनिंग्स ढूंढेंगे ताकि हमें उनके मतलब समझ में आए और हम उनको सेंटेंसेस में यूज़ कर सकें। Then we will learn to use different type of sentences and types of figurative language. Figurative language क्या होती है? <clears throat> फिगरेटिव लैंग्वेज होती है कि जब हम कोई लफ्ज़ पढ़ते हैं उस लफ्ज़ का मतलब असल में तो कुछ और होता है, लेकिन जो हम जिस मकसद के लिए उस लफ्ज़ को इस्तेमाल करते हैं वो मुख्तलिफ हो जाता है। लिहाजा मुख्तलिफ तरीक़ों से हम देखते हैं किताबों में, कहानियों में ऐसे अल्फाज होते हैं जिनका ज़ाहिरी मतलब तो कुछ और होता है लेकिन उनके इस्तेमाल का मकसद मुख्तलिफ होता है। ऐसे वर्डिंग का इस्तेमाल जो होता है उसको फिगरेटिव लैंग्वेज बोलते हैं, यानी अपने मतलब से हट के किसी दूसरे मकसद के लिए लफ्ज़ को इस्तेमाल करना। फिर हम इस चैप्टर के बाद पढ़ने के बाद इसके हम सीखेंगे कि किस तरह से स्टोरी मेकिंग की जा सकती है, एक कहानी कैसे बनाई जा सकती है, कई तस्वीर देखकर हम उससे किस तरह से मुख्तलिफ़ किस्म के किस्से कहानियों में तब्दील कर सकते हैं। ये बाकी सारी बातें हम सीखेंगे। अभी आपको नज़र आ रहा है कि ये एक हेल्दी फैमिली है जो बहुत ही खुश नज़र आ रही है, यानी कि इनका हेल्दी रहना किस पर बेस करता है।
सुबह सवेरे उठना, रेगुलर एक्सरसाइज करना, उसके साथ अच्छी खुराक का इस्तेमाल करना। अच्छी खुराक का मतलब ये होता है कि जो खाना हमें सेहत बख्शे, ऐसा खाना जो कि बैलेंस्ड डाइट में हो और वो हमें सेहत बख्शे, जिसमें फ्रूट्स शामिल हों, वेजिटेबल्स शामिल हों, गोश्त, प्रोटीन्स वगैरह सारी मिनरल्स जो हमारे जिस्म को ज़रूरत हैं वो मौजूद हों, वो हमारे लिए हेल्दी ईटिंग होती है। जंक फूड्स और ये जो प्रिपेयर्ड फूड्स होते हैं, ये जो हम खाते हैं ये हमारी सेहत के लिए नुकसानदेह होते हैं। कभी कभार खा लेने चाहिए, लेकिन ज़्यादातर इनका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। सेहत बख्श खुराक खानी चाहिए और रेगुलर एक्सरसाइज करनी चाहिए, जिसकी वजह से हमारा जहन तवाना होगा, हम मस्बत सोच के मालिक होंगे। क्योंकि हम खुश रहेंगे, सेहतमंद रहेंगे तो ही हमारा जहन अच्छा सोचने के काबिल होगा और हम अच्छा और खुशगवार महसूस करेंगे। फील गुड का मतलब ये होता है कि हम खुशगवार महसूस करें। हर वक्त का चिड़चिड़ापन, गुस्सा और ये सारी चीज़ें हमारी सेहत को नुकसान पहुंचाती हैं। इसलिए हमें हर वक्त अपने जहन को मस्बत रखना चाहिए, पॉजिटिव थिंकिंग रखनी चाहिए, जिसकी वजह से हम खुशगवार सोच के मालिक होंगे। यही हमारी सेहतमंद ज़िंदगी की ज़मानत है। तो आइए हम अपने रीडिंग सेक्शन की तरफ जाते हैं, जिसका आगाज़ करना है। ये इंग्लिश के जो लाइंस हैं मैं इसको रीड करती जाऊंगी। जो इसके अंदर मौजूद वर्ड्स हैं वो प्रोनाउंस कैसे करने हैं उनको गौर से सुनना है। मुख्तलिफ़ किस्म के वर्ड्स जो मुश्किल आपको लगते हैं आप उनको अपने पास बुक भी रखें और इसको सुनने के साथ साथ उन वर्ड्स को अंडरलाइन करते जाएं। मीनिंग्स मैं आपको साथ साथ बताती भी जाऊंगी, आपको आसान लगे तो आप नोट कर सकते हैं या फिर सुनकर भी उनको आप याद रख सकते हैं। तो अपनी रीडिंग को स्टार्ट करते हैं। हेल्दी लिविंग यानी कि सेहतमंद रहना। Like machines, humans also have hardware and software. आपको पता है मशीन का एक हार्डवेयर होता है और एक सॉफ्टवेयर होता है, यानी कि मशीन मुख्तलिफ पुर्जों से बनी हुई होती है जिसे हम हार्डवेयर कहते हैं। मशीन के मुख्तलिफ पुर्जे मुख्तलिफ काम करते हैं। एक पुर्जा भी ख़राब हो जाए तो मशीन का काम ख़राब हो जाता है। उसके अलावा जो मशीन की परफॉर्मेंस होती है, यानी किसी भी किस्म की मशीन है आपके घरों में मौजूद हैं, कंप्यूटर है या आपके हाथ में जो मोबाइल डिवाइस है, फ्रिज है, रेडियो ट्रांसमीटर्स हैं या फिर टीवी है, ये सब मशीनें हैं। इन मशीनों का अपना अपना काम होता है, वो अपने सॉफ्टवेयर पे काम करती हैं।
तो क्या कह रहा है? लाइक मशीन्स मशीनों की तरह humans also have hardware and software इंसानों का भी अपना हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर होता है। यानी कि जैसे मशीन के पुर्जे होते हैं और उनके कारीगरी कारीगरी होती है, इसी तरह से इंसानी जिस्म के मुख्तलिफ़ अज़ा होते हैं, जो इंसानी जिस्म के लिए मुख्तलिफ़ काम करते हैं which help us to exist in the world यही जिस्म के मुख्तलिफ़ अज़ा जो हैं, ये हमें ज़िंदा रहने में और इस दुनिया में ज़िंदगी गुजारने में मदद देते हैं। Hardware is our physique hardware से मुराद क्या है? जैसे मशीन के पुर्जे हैं तो इंसान का हार्डवेयर क्या है? उसकी जिस्मानी साख्त। फिजिक क्या होती है? जिस्मानी साख्त। फिजिक आगे उसने एक्सप्लेन कर दिया है। The way we appear to the world in the software is our inner यानी कि जिस तरीक़ेकार से हम दुनिया के सामने मौजूद हैं और अपना रवैया इख्तियार कर रहे हैं, अपने काम कर रहे हैं, वो हमारी ज़िंदगी का सॉफ्टवेयर है। यानी कि हमारी जहनी सोच, हमारी ज़िंदगी गुजारने का नुक्ता नज़र, हमारा नज़रिया, ये हमारा क्या है? सॉफ्टवेयर। यानी कि आप इसको आसान अल्फाज में कह सकते हैं, इंसान की सोच उसका सॉफ्टवेयर होता है और जिस्मानी खदोखाल उसके हार्डवेयर होते हैं। The way we think and feel ये आगे उसने एक्सप्लेन कर दिया है सॉफ्टवेयर को। सॉफ्टवेयर क्या है इंसान का? कि क्या सोचता है और वो क्या महसूस करता है। Healthy living means maintaining healthy hardware and software सेहतमंद रहने से मुराद ये है कि सेहतमंद जिस्मानी साख्त भी हो और सेहतमंद सोच भी हो, इंसान की सोच भी अच्छी हो और इंसान सेहतमंद भी हो तो वो उसकी सेहतमंद ज़िंदगी की जामिन है। This healthy existence depends on what we provide to ourselves इस सेहतमंद रहन सहन के तर्ज के जो बुनियाद है, वो किस पर मबनी होती है कि हम अपने आप को क्या प्रोवाइड करते हैं, यानी अपने आप के साथ हम क्या करते हैं, खुद को क्या मुहैया करते हैं। ज़िंदा रहने के लिए हमारे लिए हवा, पानी, खुराक, ऑक्सीजन ये ज़रूरी चीज़ें हैं। हम सांस लिए बगैर ज़िंदा नहीं रह सकते, पानी के बगैर ज़िंदा नहीं रह सकते, खाने के बगैर ज़िंदा नहीं रह सकते। कुछ मुद्दत होती है जब तक कि हम पानी और खुराक के बगैर गुजारा कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है। तो बुनियादी अनासर होते हैं जिन पर ज़िंदगी का इन्हिसार होता है। तो ज़िंदगी सेहतमंद कब होगी? वो उस पर मबनी होगी कि हम अपनी जिस्म को क्या दे रहे हैं। अच्छी खुराक दे रहे हैं, जहन की नशोनुमा अच्छी कर रहे हैं अच्छा तर्ज ज़िंदगी अपना रहे हैं तो हम सेहतमंद ज़िंदगी गुजार रहे हैं। Human body is the best picture of the human soul.
एक इंसान की रूह का अंदाज़ा उसके सेहतमंद जिस्म से लगाया जा सकता है कि इंसान की ज़ाहिरी खदोखाल अगर खूबसूरत हैं तो उसकी रूह भी जो है वो सेहतमंद होगी। ये टोनी रॉबिन्स ने कहा है। ये एक कोट है, इस कोटेशन को आप याद भी कर सकते हैं। मुख्तलिफ़ जगहों पर जब भी कभी आपको हेल्थ के बारे में या हेल्दी लिविंग के बारे में कोई टॉपिक पे लिखने के लिए कहा जाए तो आप इस कोटेशन का हवाला दे सकते हैं। Our body is kept healthy, हमारा जिस्म सेहतमंद होता है when we feed it, जब हम इसको खुराक देते हैं। With right kind of food, सही किस्म की खुराक का इंतखाब करके। From all the nutrient groups, जिसमें तमाम किस्म के ग़िज़ाई अज्जा मौजूद हों। न्यूट्रिएंट्स क्या होते हैं? ग़िज़ाई अज्जा। इन रिक्वायर्ड प्रोपोर्शन, मुनासिब तनासुब में। प्रोपोर्शन क्या होती है? तनासुब, यानी कि हमें जितना चाहिए, जिस किस्म के ग़िज़ाई अज्जा की हमारे जिस्म को ज़रूरत है, उसकी मुनासिब मिकदार हमें चाहिए, हम उस प्रोपोर्शन में वो खुराक इस्तेमाल करें एट द राइट टाइम, सही वक्त पे। अब हम क्या करते हैं कि हर वक्त खाना, बच्चे जो हैं वो कहते हैं कि हमें ये भी खाना है वो भी खाना है, लेकिन उनका कोई टाइम नहीं होता है। कभी कभार ऐसा होता है कि आप कहते हैं कि हमें खाने को दिल नहीं चाह रहा है, हमने कुछ भी नहीं खाना है, तो ऐसा करने से हम अपने जिस्म को नुकसान पहुंचा रहे होते हैं। ये देखें, उसने वाजिया कहा है कि राइट टाइम, यानी खाने के लिए मुनासिब वक्त होना ज़रूरी है। खाने के लिए ऑल द न्यूट्रिएंट ग्रुप्स, यानी कि मुनासिब ग़िज़ाई अज्जा जो हैं वो ज़रूरी होते हैं। In in the required proportion, यानी कि उसको एक ख़ास तनासुब से इस्तेमाल करना है, ना ज़्यादा ना कम, जो हमारे जिस्म के लिए नुकसानदेह साबित ना हो। दिस मीन्स, इसका मतलब है that there should be equal presence of fresh fruits और वेजिटेबल्स। इसका मतलब है कि हमारी खुराक में मुनासिब बराबर मिकदार में ताज़ा फल या सब्जियां शामिल हों। बच्चे फल फ्रूट खाने से गुरेज करते हैं, सब्जियां खाने से गुरेज करते हैं, आपको सब्जियां पसंद नहीं होती हैं, हालांकि इन सब्जियों में जो ग़िज़ाइयत होती है वो आपके सेहतमंद रहने के लिए बहुत ज़रूरी होती है। डेयरी प्रोडक्ट्स यानी दूध से बनी हुई चीज़ें जो होती हैं वो इस्तेमाल में लानी चाहिए। ड्राई फ्रूट्स या सीड्स, यानी कि ड्राई फ्रूट्स खाने चाहिए, और बीज जो होते हैं, मुख्तलिफ फलों के बीज जो होते हैं वो भी सेहत बख्श होते हैं, जैसे बादाम हैं, अखरोट वगैरह हैं, एंड मीट और गोश्त भी।
वेयर एज जबकि द राइट प्रोपोर्शन मीन्स ये तो हो गया कि सही किस्म का फ़ूड कौन सा है, सही खुराक कौन सी है। और दूसरी बात, अब राइट प्रोपोर्शन का क्या मतलब है कि सही तनासुब से कैसे इस्तेमाल करना है। The right proportion means the quantity of food according to the needs of the body यानी कि हमारे जिस्म की ज़रूरियात क्या हैं, उन ज़रूरियात के मुताबिक हमारे जिस्म में क्या जो खुराक हमने इस्तेमाल की है वो हमारी जिस्मानी ज़रूरत के लिए मौजू है, उसको उसने पूरा किया है, यानी जिस्म की कमज़ोरी को उसने ख़त्म कर लिया है, तो वो उसकी राइट प्रोपोर्शन है। If a person takes in more food than required, अगर हम ज़रूरत से ज़्यादा खाएँगे, the excess food is converted to fat, तो जो ज़्यादा खुराक होती है वो चिकनाई में बदल जाती है, जिस्म के अंदर जाकर वो चिकनाई में बदल जाती है। That results in weight gain, जिसकी वजह से जिस्म का वज़न बढ़ना शुरू हो जाता है, एंड डिजीजेस, और जिस्म बीमारियों का शिकार हो जाता है, like diabetes, heart problem and joints pain, जिसमें शुगर का मर्ज, दिल के अमराज यानी कि अमराज कल्ब एंड जॉइंट्स पेन और जोड़ों के दर्द शामिल हैं। छोटी सी उम्र में आजकल नज़र आता है कि बच्चे कहते हैं कि थोड़ी देर खेल कर हम थक गए हैं, जिस्मानी एक्टिविटीज़ नहीं होती हैं और जिस्म उनका दर्द करने लगता है ज़रा से खेल कूद से वजह से। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह है कि बच्चे सही खुराक का इस्तेमाल नहीं करते हैं, वक्त पर खाना नहीं खाते हैं और बैलेंस्ड डाइट नहीं खा रहे हैं, जिसकी वजह से उनकी जिस्मानी ज़रूरियात पूरी नहीं होती हैं और उनका जिस्म मुख्तलिफ़ किस्म की कमज़ोरियों का शिकार हो जाता है, जिसमें उनके जिस्मानी अज़ा का सबसे ज़्यादा जो दर्द है वो शामिल है, जिसे हम जोड़ों का दर्द कहते हैं। ईटिंग टू लिटल, अब ज़्यादा खाने से भी मसला है और बहुत कम खाने से भी। ये नहीं है कि आप ज़्यादा खाएँगे तो आप आ, मोटे हो जाएँगे और आप इसलिए बहुत कम खाएँ। Eating too little and unbalanced food causes weight loss. अगर हम बहुत कम खाएँगे, ज़रूरत से भी ज़्यादा कम खाएँगे, तो हमारे जिस्म में तवाज़ुन बिगड़ जाएगा खुराक का, अनबैलेंस्ड फूड हो जाएगा, जिसकी वजह से वेट लॉस यानी कि हम अपना जो मुनासिब वज़न होता है जिस्म का उसको खोने लग जाएँगे। बिकॉज़ क्योंकि the fat is used for energy and leads to disease like anaemia, क्योंकि हमारे जिस्म में चिकनाई जो हमारी ज़रूरी जिस्म का एक ग़िज़ाई अज्जा है उसको सेहत पहुँचाने के लिए, उसका तनासुब कम हो जाएगा।
फैट अगर ज़्यादा हो जाएगी तो हम मोटे हो जाएंगे, बीमारियों के शिकार हो जाएंगे, जैसे ऊपर पढ़ा है। अगर ये फैट कम हो जाएगी तो भी हम जो है बीमारियों का शिकार हो जाएंगे। किस तरह से? क्योंकि हमारी जिस्म में तवानाई कम हो जाएगी। तवानाई कम हो जाएगी तो हमारी जिस्म मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार हो जाएगा, जैसे कि एनीमिया, खून की कमी को कहते हैं एनीमिया। तो हमारे जिस्म में सबसे पहले जो कमी वाज़ेह होगी वो होगी खून की कमी, जिसको पूरा करना बहुत मुश्किल हो जाता है। हेंस इसलिए the importance of a well balanced diet is evident. लिहाजा एक मुनासिब मुतवाज़न ग़िज़ा, बैलेंस्ड डाइट क्या है? मुतनासिब ग़िज़ा, बैलेंस्ड तवाज़ुन वाली वेल बैलेंस्ड डाइट, मुतवाज़न ग़िज़ा इज़ एविडेंट, इस बात का सबूत है। As it aims to provide nutrients, क्योंकि इसका मकसद होता है जिस्म को मुनासिब अज्जा पहुंचाना, इसेंशियल यानी जो ज़रूरी है, फॉर प्रॉपर ग्रोथ, सही नशोनुमा के लिए, and functioning of the human body, और जिस्म के अज़ा के मुनासिब काम करने के लिए, इन एडिक्वेट यानी कि मुनासिब ज़रूरत के मुताबिक, काफ़ी, एडिक्वेट का मतलब होता है काफ़ी, इन एडिक्वेट प्रोपोर्शंस काफ़ी तनासुब में जिस्म के मुख्तलिफ अज़ा के काम को मुमकिन बनाना और हमारी नशो नुमा को आगे लेकर जाना किस बात के ऊपर बेस करता है? मुतवाज़न और हेल्दी ग़िज़ा के ऊपर। Now next page पे आप देखें, उसने आपको कहा है there are some guidelines towards keeping a healthy hardware of our body are. अब हेल्दी हार्डवेयर, ये आपको तस्वीर में बच्चे नजर आ रहे हैं और एक बुजुर्ग नजर आ रहे हैं जो कि साइकिल्स चला रहे हैं। आजकल के बच्चों को साइकिल चलाने के लिए कहें तो दो पैडल मार के आप कहते हैं कि हम थक गए हैं, हमारा पसीना निकल गया है और हमारी सांस फूल गई है। ये इस वजह से होता है कि जब हमारा जिस्म उस एक्सरसाइज का आदी नहीं होता है। चाहे हम बच्चे हैं, नौजवान हैं या बूढ़े हैं, हर उम्र के हिस्से में हमें जिस्म को तवाना रखने के लिए मुनासिब एक्सरसाइज यानी वर्जिश की ज़रूरत होती है। इसमें सबसे ज़्यादा आपको नज़र आ रहा है कि बच्चे जब पार्टिसिपेट करते हैं साइकिलिंग में तो साइकिलिंग में जिस्म के मुख्तलिफ अज़ा हिस्सा लेते हैं, हाथ, बाजू, पाँव, टांगों के मसल सब मिलकर काम करते हैं। तो जिस्म के तमाम जो मसल्स हैं वो एक्टिव हो जाते हैं और वो जिस्म को मुख्तलिफ तरीक़ों से उसमें खून की रवानी को मुनासिब बनाते हैं, जिसकी वजह से उनका सेहतमंद रहना एक अच्छी अलामत बन जाता है। Choose whole instead processed food. अगर आपको अपने जिस्म की ज़ाहिरी खदोखाल को मेंटेन रखना है, बरकरार रखना है, यानी जिस्मानी साख्त को एक्टिव रखना है, बीमार नज़र नहीं आना है, सेहतमंद नज़र आना है तो सबसे पहले आपने एक काम करना है, वो ये है कि आप अपनी खुराक का इंतखाब करेंगे जिसमें जो कि होल फूड होगा, यानी कि ताज़ा फल, सब्जियां, फ्रूट्स वगैरह होंगे instead of processed food. Processed food नहीं होगा, यानी कि आजकल बच्चे केन्स जो फूड होते हैं या फ्राइज़ वगैरह होते हैं उनका इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं और प्रोसेस फूड को ज़्यादा पसंद करते हैं। पिज़्ज़ाज, ये जो प्रोडक्ट्स होती हैं, बेकरी प्रोडक्ट्स होती हैं, ये आपके लिए नुकसानदेह होती हैं। इनका इस्तेमाल करना चाहिए, ये नहीं कि इनको बिल्कुल ना खाएं, लेकिन एक मुनासिब प्रोपोर्शन में, बहुत कम। देन अगला उसने कहा है अगर सेहतमंद रहना है, say no to sugar and choose nuts instead. चीनी का इस्तेमाल कम करना है और फ्रूट में जो ड्राई फ्रूट्स हैं, नट्स वगैरह हैं, पीनट्स, आलमंड्स वगैरह यानी बादाम वगैरह, फलियां वगैरह, इनका इस्तेमाल ज़्यादा करना है। Keep healthy food readily available. अपने इर्द गिर्द हमेशा सेहतमंद और रहने वाली और सेहत बख्श खुराक जो है हमेशा अपने इर्द गिर्द रखें, जिसमें सबसे ज़्यादा अहम है fruits and vegetables. Balance diet with right sized proportion. सेहतमंद रहने के लिए मुतवाज़न ग़िज़ा चाहिए और मुनासिब मिकदार में आपके जिस्म में मुख्तलिफ औकात में जब इसको ज़रूरत हो उसे पहुंचाने की ज़रूरत है। और daily thirty minutes physical exercise, हर रोज़ किसी मुनासिब वक्त को आप मुतय्यन कर लें, फिक्स कर लें, और उस वक्त आप सुबह सवेरे का वक्त सबसे बेहतरीन होता है, जिसमें आप सुबह सवेरे उठते हैं, एक तो ताज़ा हवा होती है, फ़िज़ा साफ़ सुथरी होती है, उसमें 30 मिनट के लिए आप चहलकदमी कर सकते हैं, कोई और फिज़िकल एक्टिविटी कर सकते हैं, क्रिकेट खेल लें, फुटबॉल खेल सकते हैं, बैडमिंटन, टेनिस वगैरह खेल सकते हैं, ये सब एक्सरसाइज में आते हैं, या साइकिलिंग कर सकते हैं। ये आपके लिए, आपके जिस्म को सेहतमंद रखने के लिए ज़रूरी है। एक और कोटेशन उसने कोट की है, इसको भी आप याद कर लेंगे। ये बुद्धास की कोटेशन है जिसमें सेहतमंद रहने के बारे में वो कहते हैं, we are shaped by our thoughts, यानी जैसी सोच होती है वैसे ही हमारे खदोखाल बनते हैं। एक आपने भी बहुत दफ़ा सुना होगा कि इंसान के जो चेहरे के तासुरात होते हैं वो उसकी सोच की अक्कासी करते हैं, यानी कि आपकी जिस्म के ऊपर सबसे पहला एक मिरर है जिसको आईज कहते हैं। आंखें आपकी रूह की अक्कास होती हैं, आंखों से आपकी रूह की शनाख्त होती है कि आपकी रूह किस किस्म की है, आपकी सोच कैसी है। यानी कि अच्छा खुश शक्ल इंसान अच्छी और मस्बत सोच का मालिक होगा। We become what we think जैसा हम सोचते हैं, हम वैसा ही बन जाते हैं। अच्छा सोचेंगे तो अच्छे शहरी बनेंगे, अच्छे सेहतमंद ज़िंदगी गुजारेंगे। जब बुरा सोचेंगे तो बुरे ही बन जाएँगे। When the mind is pure joy follows like a shadow which never leaves इंसान का जहन जब पुरखुलूस होता है, सोच खालिस होती है और मस्बत होती है तो खुशियाँ उसके लिए पत्तों की तरह झड़ झड़ कर उसके पास आती हैं। ये बुद्धा ने कहा है। तो इसलिए देखें, अगर हमें ज़िंदगी में खुशियों को अपनाना है तो उसके लिए हमें सबसे पहले सेहत के ऊपर कोई कॉम्प्रोमाइज़ करने की ज़रूरत नहीं है। हम अपनी सेहत का ख्याल रखेंगे तो हम खुशहाल और खुश शक्ल और खुशमिजाज इंसान होंगे। Healthy mind and inner self depend on the quality of our positive thoughts. सेहतमंद जहन और हमारी अंदर की सोच, यानी हमारा जहन depend on the quality of our positive thoughts ये सब मुनहसिर है कि हम कैसा सोचते हैं, मस्बत सोच हमारे पास है या नहीं है। To maintain ourselves healthy from inside अंदर से खुद को सेहतमंद रखने के लिए, यानी कि इंसान का ज़ाहिरी जिस्म ही नहीं होता है सेहतमंद, उसकी रूह को भी सेहतमंद होना चाहिए। एक इंसान का इनर होता है, उसकी, उसका जहन होता है। जहन क्या करता है? जिस्मानी नशोनुमा में बहुत अहमियत का हामिल है। जैसे कि उसने कहा है कि अच्छा सोचेंगे तो अच्छी ज़िंदगी गुजारेंगे। इसीलिए हमें अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए और अपने जहन को साफ़ सुथरा रखने के लिए we should guard the garden of our mind अपने जहन की खेती को हमेशा उसकी हमें रखवाली करनी चाहिए from harmful thoughts and feelings ताकि किसी किस्म की नुकसानदेह सोच और नुकसानदेह एहसास वो कौन से होंगे? बुरी सोच और बुरे एहसास हमारे नज़दीक ना आ सकें। अपने जहन की सेहत को बरकरार रखने के लिए और अपनी सोच के खूबसूरत बाग को कायम रखने के लिए, उसे महफूज रखने के लिए बुरी सोच और बुरे एहसास से महफूज रखना होगा। जैसे कि बाग का माली होता है और वो झाड़ियों और खारदार यानी कांटेदार चीज़ों को फूलों से अलग करके उसकी सफ़ाई सुथराई करता है, तभी वो खूबसूरत दिखाई देता है। इसी तरह से हमारे जहन की सोच जब हम उसकी हिफाजत करेंगे तो ही वो हमारे जहन को साफ़ सुथरा और खूबसूरत बनाएगी, जिसकी वजह से हमारी ज़ाहिरी जो जिस्मानी कैफियत है, वो खूबसूरत नज़र आएगी।
Positive thoughts like praise, acceptance and tolerance towards others lead to contentment and peace. इंसान की मस्बत सोच, यानी हर मतलब किसी की पजीराई करना, किसी की तारीफ़ कर देना हमारे लिए बहुत मुश्किल होता है। हम सिर्फ अपनी तारीफ़ करना पसंद करते हैं, दूसरे की नहीं करना पसंद करते हैं। तारीफ़ करना, ये हौसला रखना कि दूसरे को अप्रिशिएट करें और एक्सेप्टेंस उसको काबू कबूल करें एंड टॉलरेंस और अपने अंदर बर्दाश्त पैदा करें। ये बर्दाश्त कबूल करने की सलाहियत और तारीफ़ करने की सलाहियत ये क्या करते हैं? टुवर्ड्स अदर्स, दूसरों के लिए lead to contentment and peace, इत्मीनान और सुकून की तरफ हमें लेकर जाते हैं। हम मुतमईन कब होते हैं? जब हमें किसी से किसी किस्म की कोई भी एक्सेप्ट एक्सपेक्टेशंस नहीं होती हैं, कोई हम उम्मीद नहीं रखते हैं कि वो कोई हमारे लिए क्या कर दे, कैसे करे, यूं करे। तो अपने आप को मुतमईन रखने के लिए ज़रूरी है कि हम अपने दिल को वसी करें और वुसअत पैदा करें। They make us unhappy, uh, they make us happy and our life becomes more enjoyable. ये हमें खुश करते हैं और हमारी ज़िंदगी ज़्यादा काबिले सुकून होती है और इंजॉयबल, यानी कि हम उससे लुत्फ उठा सकते हैं। बिकॉज क्योंकि दे जनरेट पॉजिटिव एनर्जी, क्योंकि इनसे ही मस्बत सोच और मस्बत कुव्वत का इजहार होता है। वन शुड अप्रिशिएट अदर्स, दूसरों की तारीफ करनी चाहिए, दूसरों को हमेशा उनकी पजीराई करनी चाहिए व्हेन इट इज ड्यू, जब ज़रूरत हो तो। And accept them with all their differences, और उनकी तमाम इख्तलाफात की वजह के बावजूद उन्हें कबूल करना चाहिए। Allah has made us all with utmost care and love. अल्लाह ताला ने हमें बहुत ही प्यार और एहतियात और ए, बनाया है। And he loves all of his creations, और वो अपनी तख्लीक से बहुत ज़्यादा प्यार करता है। अल्लाह ने हमें बहुत ही हिफाजत से, एहतियात से, मोहब्बत से पैदा किया है और उसी तरह से वो हमसे मखलूक़ात जो हैं, क्रिएशंस जो भी मखलूक़ात हैं, इंसान, हैवान, चरिंद परिंद, अल्लाह ताला उनसे मोहब्बत करता है। देयरफॉर इसलिए वी शुड आल्सो रिस्पेक्ट, हमें एहतराम करना चाहिए, and love our fellow beings, और अपने साथियों से मोहब्बत करनी चाहिए। We should keep a watch on what we allow inside our minds. हमें ये नज़र रखनी चाहिए कि हमारे जहन में क्या चल रहा है, अपने आप को चेक करना चाहिए, यानी अपनी सोच को भी उसके ऊपर निगाह रखनी चाहिए, कहीं हमारा जहन गलत तो नहीं सोच रहा। स्टार्टिंग फ्रॉम वर्ड्स, अपने अल्फाज से शुरू करें। वी स्पीक, जो हम बोलते हैं, थॉट्स, अपनी सोच से देखें, एंड एटीट्यूड और रवैये को देखें, टुवर्ड्स अदर, जो दूसरों के लिए हो, यानी कि उसमें कहीं कोई कमी ना हो।
We should not waste energy हमें तवानाई को ज़ाया नहीं करना चाहिए एंड टाइम और वक्त को ऑन गॉसिपिंग फजूल किस्म की बातचीत में जो जिसका कोई मकसद नहीं होता। गॉसिपिंग किसको कहते हैं? ऐसी बातचीत जिसका कोई मकसद ना हो। बैड माउथिंग यानी दूसरे की बुराई करना, किसी की पीठ पीछे बुराई करना, ये सब बातें हमें नहीं करनी चाहिए। And finding faults in other और दूसरों में गलतियां नहीं ढूंढनी चाहिए। दूसरा जैसा भी हो हमें उसको हर लिहाज से उसको अप्रिशिएट ही करना चाहिए। These lead to negative thoughts, क्योंकि ये सारी बातें, ये gossiping, bad mouthing and finding faults, ये हमारे जहन में मनफी सोच पैदा करते हैं। लाइक जेलसी, हमारे अंदर हसद पैदा होता है, गिल्ट, फिर हमारे अंदर एक ऐसी होता है एहसास जुर्म होता है कि हम पछता रहे होते हैं, फियर, खौफ पैदा होता है, एंड मेकिंग एक्सक्यूजेस, और फिर हम मुख्तलिफ किस्म के बहाने बनाते हैं टू कवर अप, अपने आप को कवर करने के लिए, how we actually feel कि हम कैसा महसूस कर रहे हैं। यानी हमारा रवैया सही नहीं होता, हमें शर्मिंदगी भी ज़रूर होती है, गिल्ट शर्मिंदगी को कहते हैं, हमें हसद भी होता है, हम खौफजदा भी होते हैं। तो फिर हम उसको कवर अप करने के लिए, यानी अपनी कमी को पूरा करने के लिए, हम अपने असल एहसास से पीछे रह जाते हैं। These negative thoughts leads to unhealthy and therefore unhappy life. ये मनफी सोच जो है वो हमारे लिए अनहेल्दी होती है और इसलिए हम हमारी ज़िंदगी की खुशियां भी ख़त्म हो जाती हैं। Now some guidelines to maintain healthy software are, यानी जिस्म के सोच, अपनी जो जिस्मानी हमारी जहनी सेहत है उसको बरकरार रखने के लिए थिंक बिफोर यू स्पीक, पहले बोलें, सोच के बोलें, स्पेशली ख़ास तौर पर when it relates to other, जब इसका ताल्लुक दूसरों से हो। डोंट से एनीथिंग, कुछ भी मत कहें अनटिल इट इज ट्रू, जब तक वो सच ना हो, यूजफुल मुफीद ना हो और काइंड और काबिल रहम ना हो। डोंट से इनसाइड, जहन में कोई बात ना रखें, यानी पोशीदा ना रखें। When you can't say outside, जब आप कुछ कह ना सकें तो उसको जहन में भी ना रखें बल्कि उसको भूल जाएं। से व्हाट यू मीन, जो आप कह रहे हों उसको ख़ास तौर पर जहन में रखें कि जो आप कहते हैं वही उसका मकसद हो। मीन व्हाट यू से, जो आप कह रहे हैं उसका मतलब भी आपको पता हो। Don't say to anyone useless, don't say to anyone unless you can say to everyone. ऐसा कभी किसी के लिए कुछ भी ना कहें जो आप सबके सामने ना कह सकें। एस्पायरिंग टू लिव हेल्दी, सेहतमंद रहने के लिए the benefits of regular exercise and physical activity are hard to ignore. वो जो फ़ायदे हैं जो बाकायदा वर्जिश के हैं और जिस्मानी जो है सलाहियतों को कायम रखने के लिए फिजिकल एक्टिविटीज़ हैं, उनको नज़रअंदाज करना मुश्किल है। इट इज़ रिकमेंडेड, ये कहा जाएगा, ये आपके लिए बहुत वाज़ेह है, to have at least thirty minutes. आपके लिए यही तजवीज़ किया जाएगा कि 30 मिनट के लिए फ़िज़िकल एक्टिविटी कोई भी अपनाएँ एवरी डे हर रोज़। This time can be utilized in playing our favourite sports ये वक्त हमारी खेल कूद के लिए भी मुख्तस हो सकता है डूइंग सम एक्सरसाइज वर्जिश के लिए हो सकता है और गोइंग फॉर अ वॉक या फिर चहलकदमी के लिए भी हो सकता है इन द मॉर्निंग और इवनिंग सुबह के वक्त या शाम के वक्त। Adding mental peace adding physical activity to our daily routine adds quality in life physical activity यानी जिस्मानी एक्टिविटीज़ uh, जो हैं उनका उनके अंदर हिस्सा लेना ये जो ऊपर हमने गिनी है स्पोर्ट्स हैं एक्सरसाइजेज हैं वॉक है ये सब हमारी रूटीन का हिस्सा होना चाहिए और हमारी ज़िंदगी में ये क्वालिटी यानी कि खासियत पैदा करते हैं जिसके बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं यानी सेहत बख्श उनके फ़वाद होते हैं as well as mental peace और इसके साथ साथ जहनी सुकून भी होता है। It reduces risk to many diseases बहुत सारी बीमारियों से बच जाते हैं। Makes joints and muscle stronger हमारे जिस्मानी जो अज़ा हैं और मसल्स हैं उनको स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। एंड मेंटेन बॉडी वेट और जिस्म के जो वज़न है उसको मुनासिब रखते हैं। It also leads to healthier state of mind सेहतमंद जहन की तरफ़ भी हमें लेकर जाती हैं and lift our moods which lead to improved social life और हमारे मूड को, यानी कि हमारे जहन को और हमारी सोच को और हमारे तर्ज को बदल देते हैं, जो कि हमारी सोशल लाइफ के लिए ज़रूरी है। Exercise meditation and physical activity every day रोज़ाना एक्सरसाइज मेडिटेशन क्या होता है? मुराकबा जिसको कहते हैं। आप नमाज़ के लिए बैठते हैं जब और नमाज़ के बाद कुछ देर के लिए अपनी आँखें बंद करके और अपनी सोच को हर तरह की दुनियावी फ़िक्र से आज़ाद करके जब आप अपने आप को अल्लाह की तरफ़ लेकर जाते हैं और अल्लाह के बारे में और अपने बारे में सोचते हैं तो उसको मेडिटेशन कहते हैं। And physical activity every day लिहाजा ये रूह के सुकून के लिए ज़रूरी है। Are a great way to feel better ये तमाम तरीके हैं जिससे हम अच्छे रह सकते हैं। बूस्ट योर हेल्थ अपनी सेहत को अच्छा बना सकते हैं एंड हैव फन और इंजॉय कर सकते हैं। ज़िंदगी का लुत्फ उठा सकते हैं। One should remember that desired change in lifestyle does not happen overnight. याद रखें कि कभी भी जो भी आप तब्दीली चाहते हैं ज़िंदगी में, अपने तर्ज ज़िंदगी में भी, वो कभी भी रात दिन में एक या दिन या रात में नहीं आ सकता है। And it takes a lot of dedication इसके लिए बहुत ज़्यादा अपने आप की लगन की ज़रूरत होती है एंड हार्ड वर्क और मेहनत की ज़रूरत होती है टू स्टार्ट लिविंग हेल्दी ताकि आप सेहतमंद रहना शुरू कर सकें। लिहाजा आपसे अपने आप से वादा करें कि हम सेहतमंद रहने के लिए इन तमाम असूलों पर अमल करेंगे जो हमें यहाँ सिखाए गए हैं और अपने आप को कोशिश करेंगे कि इन असूलों के करीब करीब ज़िंदगी गुजारने के लिए अपनी आदत को बदलने की कोशिश करें ताकि हम भी खुशगवार और सेहतमंद शहरी बनने के लिए इस माशरे का एक किरदार अदा कर सकें। This is all for today. Thank you very much. लंबा हो गया।